गाजर की ऐसी tasty मिठाई जो कि हम बनाएंगे घर में कुछ बेसिक इंग्रेडिएंट के साथ, जिसके लिए आपको ना चाहिए दूध ना ही खोया और मुंह में घुल जाने वाली है ये मिठाई। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने कोई 250 ग्राम के आसपास गाजर ली है, इनको धो करके ऐसे पतले टुकड़ों में काट लिया है। गाजर हमारी कटकर तैयार हो गई है। अब एक किसी बर्तन में डालेंगे गाजर को और साथ में उसमें डालेंगे आधा कप करीब पानी और इसको ढक्कन लगा करके पकाएंगे जब तक कि ये सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो 10 से 12 मिनट का टाइम लगेगा इसमें। और अब गाजर अच्छी तरह से पक गई है, चलिए देख लेते हैं गली है या नहीं। तो गली हमारी गाजर अच्छी तरह से गल चुकी है। अब बस इसको हम ठंडा करेंगे। बहुत आसान सी और बहुत tasty ये गाजर की मिठाई है। आ, तो यहाँ पर अब इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक ब्लेंडर जार में और जो पानी बचा है उसको भी हम डाल देंगे, उसको वेस्ट नहीं करना है। तो थोड़ा ही पानी बचा है इसलिए मैंने थोड़ा पानी डाला था और यहाँ पर जो बचा हुआ पानी है उसको मैंने डाल दिया और अब इसका फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर गाजर का बहुत ही बारीक सा पेस्ट तैयार हो गया है। अब मैंने ली है कुछ छोटी कटोरियाँ और इनको हम हल्का सा घी लगा के बॉटम में रख देंगे, क्योंकि जब हम बनाएंगे अपनी मिठाई तो उसको सेट करना होगा, तो इसलिए हम ये काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये हो गया। और अब दूसरी कटोरी में मैंने दो छोटे चम्मच ये लिया है कॉर्नफ्लावर और उसमें करीब आधा कप पानी डाल करके हम इसको घोल बना लेंगे। क्योंकि ये झटपट बनने वाली है इसलिए हमें सारी प्रिपरेशन पहले करनी है। अब कढ़ाई में मैंने एक छोटा चम्मच देसी घी लिया है और घी के गर्म होते ही उसमें डाल देंगे हम ये छोटी इलायची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच। तो पाँच छः इलायची को मैंने इसका दाने निकाल करके पीस लिया है और इसको कुछ देर फ्राई करेंगे। बढ़िया सी खुशबू आने लगी और अब ये जो उबली हुई गाजर का पेस्ट हमने बनाया था उसको डाल देंगे और इसको हम भूनेंगे करीब चार पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर, ताकि गाजर का कच्चापन निकल जाए। वैसे तो उबल गई है लेकिन इस तरह से पकाने से और सौंधापन इसमें आएगा। और इस तरह से ये पक रही है। कलर देखिए कितना अच्छा आया है हमारा, किसी आर्टिफिशियल कलर की ज़रूरत नहीं है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें तीन बड़े चम्मच शक्कर। तो ये होगा कोई एक चौथाई कप चीनी और आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा कर लीजिए शुगर को। तो शुगर डालते ही इसमें थोड़ा सा ये वाटरी होगा तो हम इसको पानी के सूखने तक भूनेंगे इसको दो तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर। ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको पकने में। तो बस इस तरह से अब शुगर वाला पानी भी ड्राई हो गया है और अब ये जो हमने कॉर्नफ्लावर स्लरी बना के रखी थी उसको भी डाल देंगे। तो इसको डालने में थोड़ी सी एहतियात रखनी है हमको, डालते ही इमीडिएटली मिलाना है क्योंकि नहीं तो इसमें लम्स आ जाएंगे। तो जल्दी जल्दी मिलाते रहिए और इसको डालते रहिए। तो अब ये लास्ट वाला बचा है, पूरा डाल दिया मैंने और इसके डालते इसमें थिकनेस आएगा। इसके बाद हमें चलाना नहीं रोकना है जब तक ये पूरी तरह से मिक्स नहीं हो जाता है, अदरवाइज़ इसका टेक्सचर बिगड़ जाएगा। आंच को धीमा कर लेंगे और इसको चलाते रहेंगे।
तो अब देख रहे हैं आप पूरी तरह से ये मिल गया है इसमें और काफ़ी थिक भी हो गया है, स्मूथ सा हो गया है हमारा पेस्ट। और अब डाल देंगे साइड में थोड़ा सा घी। घी डाल करके भी इसको भूनेंगे एक दो मिनट तक। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट करिए। कमेंट आपके पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है, उनको रिप्लाई करना, और काफ़ी मोटिवेशन भी मिलता है आप लोग के अच्छे अच्छे कमेंट पढ़ करके। और अगर आपको कोई रेसिपी पसंद नहीं आती तो भी आप अपना फीडबैक दे सकते हैं। आपके नेगेटिव फीडबैक भी हमको काफ़ी हेल्प करता है इम्प्रूव करने के लिए। तो कीप ऑन कमेंटिंग और कंसिस्टेंसी देख लीजिए, बिल्कुल ऐसे ही चाहिए हमको। और अब फटाफट यहाँ पर कटोरियों में मैंने काजू रख दिया और साथ में ये हमने जो मिठाई बनाई है उसको डाल देंगे ताकि ये सेट हो जाए। एक बार ठंडी हो जाएगी तो फिर शेप नहीं लेगी। तो चम्मच में मैंने हल्का सा घी लगा लिया है ताकि हम इसको बराबर कर दें और इस तरह से एकदम चिकना हो जाएगा जैसे हम हलवा वगैरह चिकनाते हैं। और बस इसको रखेंगे सेट होने के लिए फ्रिज में करीब दो घंटे तक। दो घंटे हो गए हैं और ये जम गई है। और अब बस चाकू से इनके किनारे हल्का सा छुड़ा देंगे और इसको हम बड़ी आसानी से निकाल लेंगे। तो अब मैं आपको निकाल करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हमारी बहुत ही tasty, बहुत ही मज़ेदार, मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है, जो बड़ों और बच्चों सभी को बहुत पसंद आएगी। तो keep watching Samad's kitchen daily nayi recipe के लिए। Thank you.